Hello friend, welcome to my channel Sadiya easy recipe. आज मैं बनाया है बंगाली और एक रेसिपी जिसको कहते हैं chusi_Pitha। ये खाने में बहुत ही ज़बरदस्त एक स्वीट डिश है और जो बहुत ही इजी और फटाफट बन के तैयार हो जाता है। तो मेरे वीडियो को like, comment, share and channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए मैं एक पतीले को गर्म कर लिया है, उसमें मैं डाल दिया हूँ एक लीटर पानी। और पानी आप जितना बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से पानी इसमें ऐड कीजिए। और पानी डालने के बाद इसमें डाल रही हूँ मैं एक पिंच नमक। नमक इसमें ज़रूर ऐड करें, नमक को स्किप ना करें बिल्कुल। और अभी इसको पानी में जब ऐसा बॉयल आना स्टार्ट हो जाएगा तब इसमें आपको डाल देना है चावल का आटा। चावल का आटा यहाँ पर मैं जो है साढ़े सात सौ ग्राम ले लिया है। एक लीटर पानी के लिए साढ़े सात सौ ग्राम चावल का आटा डालें तो बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट से बन जाएगा। तो अभी इसी तरह इसको लगातार चलाते हुए आटे को थोड़ा थोड़ा करके डाल के पानी के अंदर अच्छी तरह मिक्स करना है। ऐसे ड्राई ड्राई दिखने पर पानी इसमें बिल्कुल ना ऐड करें। इसी में ही जो है आटा बिल्कुल पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। थोड़ी देर तक गैस को लो फ्लेम करके इसको लगातार इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट आटे का जो है डो बन के तैयार हो जाएगा। ये देख सकते हैं दो मिनट तक मैं इसको इसी तरह चला के पकाया है तो इसका आटा जो है ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो इसी गर्मा गर्म आटे को एक बर्तन में अभी डाल लेते हैं। आटे को जो है हमको गर्म रहने, जब तक गर्म है तब तक ही इसको इस, इस यूज़ करना है। ठंडा हो जाने के बाद ये थोड़ा सा कड़क हो जाता है, तो जब तक गर्म है तब तक ही इसको पूरा बर्तन में डाल लें। और साइड में थोड़ा सा गमला में यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है। पानी में हाथ डुबो डुबो के इसको गर्मा गर्म जो है ऐसा इसी तरह मसलते मसलते इसको अच्छी तरह से एक डो के फॉर्म में तैयार हो जाता है। बिल्कुल दो ही मिनट लगता है। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आप हाथ में ले लेके इसको एक डो इसका जो है तैयार कर लें। तो ये देख सकते हैं जो है ये रेसिपी मेरे मम्मी का है। तो जब भी मैं इधर पे आती हूँ तो मम्मी का रेसिपी सब मम्मी बनाती हैं। तो देख सकते हैं मम्मी किस तरह इसको जो है डो तैयार कर लिया है। और डो के ऊपर अभी बहुत ही अच्छी तरह से जो है पानी लगा दिया है। और लगा के इसको अभी थोड़ी देर के लिए एक से दो मिनट के लिए इसी तरह इसको जो है ढक के रख देना है। तो ये देख सकते हैं दो मिनट हो चुका है, आटा बिल्कुल सेट हो चुका है। तो थोड़ा थोड़ा आटा अभी ड्राई जो है आटा, चावल का आटा हाथ में ले लेना है। लेके इसी डो से हमको थोड़ा थोड़ा करके कट कर लेना है। और कट करके बिल्कुल एकदम छोटी छोटी जो है हमको लोई ले लेना है। लोई लेके थोड़ी थोड़ी हाथ में आटा ले लेना है और इसका छोटे छोटे जो है इसका chusi_Pitha तैयार कर लेना है। तो ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत मेरा मम्मी छोटे छोटे जो है Pitha तैयार कर रहा है। ऐसे इसी तरह लेके हाथ में थोड़ा सा फिराएंगे तो तैयार हो जाएगा। ये देख सकते हैं मेरा सिस्टर भी जो है वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल्ली और बहुत ही फटाफट बना लेता है। तो सब लोग मिलके ये बना रहे थे।
जो कि है फटाफट तैयार हो जाएगा। तो मैं सब तैयार करके फिर दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं सब जो है हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी चलते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में, इसको बॉईल करने की प्रोसेस में। तो ये देख सकते हैं अभी यहाँ पर मैंने ले लिया है दो लीटर दूध। ये फुल क्रीम मिल्क है, जो है गाय का दूध मैंने इस्तेमाल किया है और इसमें अभी डाली हूँ मैं एक लीटर पानी। अगर आप पूरा दूध में बनाना चाहते हैं तो इसमें पूरा दूध ही इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पानी थोड़ा मिक्स करना चाहते हैं तो मिक्स कर सकते हैं। और अभी इसमें डाल रही हूँ मैं छः से सात इलायची और ये डालने के बाद जब तक कि बॉयल ना आ जाए तब तक इंतज़ार करना है। देख सकते हैं दूध में जो है बिल्कुल बॉयल आ चुका है और इसी वक्त इसमें हमको डाल देना है गुड़। यहाँ पर मैं गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप लोगों के पास गुड़ नहीं है तो आप लोग इसको चीनी का इस्तेमाल करके बना सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ये भी गन्ने वाला जो है गुड़ मिलता है ठंडी के मौसम में वही गुड़ है और ये पतला वाला गुड़ है। आप लोगों को जो पसंद है आप लोग उसको डाल सकते हैं। गुड़ के जगह पे आप लोग चीनी भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और अभी जो Pitha हमने तैयार करके रखा था उसको मैं पहले थोड़ा सा डाल दूँगी गरम दूध में ताकि देख लेंगे पहले, ताकि अगर ये ना चिपके तो हम सब इसमें ऐड कर देंगे। इसीलिए मैंने थोड़ा सा सबसे पहले इसके अंदर डाल दिया है और डाल के इसको थोड़ा सा मिक्स कर दिया है। और ये जो है बिल्कुल भी नहीं चिपका है एक दूसरे से। ये देख सकते बिल्कुल भी चिपका नहीं है। इसके वजह से जो बाकी जितना भी हमारा जो है chusi_Pitha तैयार करके रखा था वो सबको मैं इसके अंदर अभी धीरे धीरे करके ऐड कर रही हूँ। अभी जो है इसके अंदर मैंने सब डाल दिया है और डालने के बाद इसको अभी लगातार बॉयल करना है। करीबन इसको फाइव मिनट तक हाई फ्लेम पे बॉयल करते रहना है। जब तक कि ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए तब तक हमको जो है इसको बॉयल करना है। आप लोग इसको एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। और इसको ज़्यादातर bangoil लोग जो है ठंडी में बनाता है। तो ये देख सकते हैं करीबन अभी ये पाँच मिनट तक बॉयल हो ही चुका है। तो इसको मैं थोड़ी देर ढक देती हूँ। तो देख सकते हैं अभी बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। ये थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है और ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अभी गैस के फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और गर्मा गर्म जो है इसको सर्व करके आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो आप लोगों को ये रेसिपी का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट पे बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा देना। अल्लाह हाफिज़, ऑल फ्रेंड, मिलेंगे अन्य।